नमस्कार दर्शकों, आदाब, सत श्री अकाल, ओम शांति। दर्शकों, एक बार फिर से मैं आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करती हूँ आप ही के अपने पसंदीदा कार्यक्रम ज्ञानोदय संतोष दीदी के संग। दर्शकों, आज के समय में देखा जाए तो दुख, अशांति, घृणा, नफरत चारों ओर बढ़ती जा रही है। चाहे हम अपने घरों की बात करें तो घर के अंदर भी ना आपसी तालमेल है, ना आपसी सद्भावना है, ना आपस में रिलेशंस के अंदर लोगों की बनती है, जिस वजह से घर में कलह कलेश जैसी बातें आमतौर पर देखने को मिलती रहती हैं। और इस वजह से आज का जो मनुष्य है दुख, अशांति की ओर, डिप्रेशन की ओर, स्ट्रेस की ओर बढ़ता जा रहा है। और साथ ही यदि हम समाज की बात करें या नेशनल इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो आज के टाइम में हम चारों ओर वॉर जैसे सिचुएशंस फैल चुकी हैं। चाहे हम गृह युद्ध की स्थिति कहें या फिर एक न्यूक्लियर वॉर की स्थिति कहें, तो चारों ओर ये फैल चुकी है, ये सब चीज़ें बढ़ती जा रही हैं और आम लोगों के मन के अंदर भय की स्थिति भी आती जा रही है। तो क्यों ये दुख अशांति बढ़ रही है? आखिर दुख अशांति को मिटाने के क्या उपाय हो सकते हैं? आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हमारे बीच में मौजूद हैं हर बार की तरह आदरणीय संतोष दीदी जी। दीदी, एक बार फिर से आज के इस एपिसोड में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
दीदी, जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि आज के टाइम में दुख अशांति इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि लोग मानसिक रोगों का शिकार हो चुके हैं। ये कहते हैं कि जीवन मिलता सबको है लेकिन इसको जीता कोई कोई है। लेकिन आज के टाइम में हम देखेंगे कि लोग जी तो रहे हैं लेकिन इस तरीके से जैसे एक मृत व्यक्ति होता है, एक मुर्दे समान होता है, और इतना ज़्यादा टेंशन डिप्रेशन आ चुका है कि वो चाहते हुए भी मुक्त नहीं हो पा रहा है। इतना पैसा वो खर्च कर रहा है, इतनी काउंसलिंग्स वो कर रहा है, डॉक्टरों के पास जा रहा है, तो ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा बढ़ रही हैं। इसका कारण क्या है, आप क्या बताएंगे?
इसका कारण यही है कि हम देखते हैं दुख अशांति का कारण है अपवित्रता।
जी।
अपवित्रता ये दुख और अशांति की जननी है और पवित्रता ये सुख और शांति की जननी। तो मनुष्यों के जो विचार हैं उन विचारों में अपवित्रता आ गई है। वो विचार पॉजिटिव के बदले निगेटिव हो गए हैं। वो जो विचार है एक दो के लिए सद्भावनाओं के विचार होने चाहिए, उसके बदले दुर्भावनाओं के विचार हो गए हैं।
जी।
हमेशा यही सोचते हैं कि सामने वाले का नुकसान कैसा हो।
जी।
तो जब ऐसी दुर्भावनाएं अपने अंदर पैदा हो जाती हैं किसी के लिए सद्भावना नहीं रहती है, प्यार नहीं रहता है, तो उस समय पर तो जरूर दुख और अशांति होगी। परंतु जब हमारे विचारों में परिवर्तन होता है, विचारों के परिवर्तन से ही हमारे अंदर सद्भावना उत्पन्न हो सकती है। सदविचार सद्भावना लाती है, और जो दुर्व्यवहार होता है उसके कारण क्या है, हमारे अंदर दुर्भावनाएं होने के कारण सामने वाले से दुर्भावनाएं होती है।
जी।
तो आज मनुष्य जिसको अपना मित्र समझता है उसके साथ तो अच्छा व्यवहार करता है, उसके लिए तो सद्भावना रखता है, परंतु जिनके साथ उसकी नहीं बनती है संस्कारों के कारण, उसको अपना दुश्मन समझ के उसके लिए दुर्भावना रखता है।
जी।
तो दिन प्रतिदिन वो दुर्भावना हम समझते हैं, हम उसको बोलते नहीं। बहुत लोग ऐसे होते हैं, सामने वाले को बोलेंगे कुछ नहीं, परंतु कुछ ना कुछ करते रहेंगे उसके लिए और सोचते रहेंगे कि इसका नुकसान कैसे होवे।
जी। नुकसान कैसे हो जाए। जी जी जी।
वास्तव में देखा जावे तो ये जो वाणी है, वाणी तो पीछे एक दो तक पहुंचती है, परंतु हमारे संकल्प इतने फास्ट होते हैं, वो एक सेकंड में सामने वाले के पास पहुंचे जाते।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगर सदैव हम सामने वाले के लिए दुर्भावना ही रखें, सदैव उसके लिए हम सद्भावना कभी रखे ही नहीं, तो जरूर क्या होगा, उसको भी वो वहां तक जाके पहुंचता है और वो भी वैसा ही हमारे साथ फिर चलना चालू कर देता है।
हम्म। जी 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 जी।
फिर दुख और अशांति बढ़ती रहती है।
जी। तो दीदी इस चीज़ को हम किस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि अपना बिहेवियर सुधारें लेकिन फिर भी हम सुधार नहीं पाते हैं, तो हम कैसे अपने आप को इस चीज़ से बचा सकते हैं?
देखो, उसके लिए तो एक सबसे पहले तो हमें आत्मिक स्थिति में स्थित होने की आवश्यकता है। जब हम आत्मिक स्थिति में स्थित होते हैं तो हमारे अंदर प्रेम जागता है, क्योंकि आत्मा का पहला गुण है प्रेम, स्नेह।
जी।
तो जब हमारे अंदर स्नेह आ जाता है, प्रेम आ जाता है एक दो के लिए, आत्मिक प्रेम, मोह नहीं, मोह अलग चीज हो गई, प्रेम अलग चीज हो गया।
हम्म। जी।
प्रेम ये निस्वार्थ होता है, मोह ये स्वार्थी होता है।
जी।
तो जब हमारे अंदर ये रूहानी प्यार आ जाता है तो उस प्यार के आधार पर क्या होता है, हमारे सामने वाली व्यक्ति के लिए हमेशा शुभ विचार चलते हैं, और शुभ विचार चलने के कारण वो शुभ वाइब्रेशन उसके पास पहुंचते हैं, और हमारे शुभ वाइब्रेशन पहुंचने के कारण उसके अंदर भी वो परिवर्तन होता है।
हम्म। जी।
क्योंकि कोई कोई कहते हैं हम तो उसके लिए बहुत शुभ सोचते हैं, परंतु वो तो हमारे से हमेशा उल्टा ही बर्ताव करता है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। तो हम भी छोड़ देते हैं।
पर इसमें हमको थकना नहीं चाहिए, इसमें हम जल्दी थक जाते हैं, थक के हम छोड़ देते हैं।
जी जी जी। हाँ जी।
आज देखो, हम देखते हैं भगवान जो है, परमात्मा जो है, वो कितना समझाता है हमें हमेशा कि तुम अपने जीवन को सुधारो, अपने परमात्मा की तो यही वाणी होती है ना, तुम अपने जीवन को सुधारो, तुम अपने जीवन को ऊंचा बनाओ, श्रेष्ठ बनाओ।
जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो भी कहाँ तक बनाते हैं, परंतु वो कभी थकता नहीं। हम जल्दी थक जाते हैं मनुष्य, और हम क्या करते हैं, औरों की बुराई को देख के अपनी अच्छाई को छोड़ देते।
जी, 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 जी।
वो दुर्भावनाएं भेजना छोड़ता नहीं है, पर हम सद्भावनाएं भेजना छोड़ देते।
जी, जी, जी। हम थक जाते हैं, कहते हैं छोड़ो, हाँ हमने बहुत दिन पॉजिटिव सोच लिया है, अब कोई चेंज तो दिख नहीं रहा है, तो वो हम चीज़ हम वैसे ही हो जाते हैं फिर।
जाने दो, हम्म, ऐसे ही हो जाते। तो एक तो हमारे को इसके लिए रूहानी आत्मिक प्यार को धारण करना पड़ेगा, उस दिव्य गुण को पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि कहा जाता है प्यार ऐसी चीज है वो पत्थर को भी पानी बना सकते।
जी, जी। हम्म। जी। हम्म।
तो जब पत्थर को पानी बना सकते तो मनुष्य पत्थर तो नहीं है ना, उसका हृदय तो पिघलेगा ना आखिर।
जी।
तो इसीलिए हमारे को निस्वार्थ प्यार देने की आवश्यकता है।
जी, जी। जी, जी, जी।
दूसरा, हमारे को ये ध्यान में रखना चाहिए कि हमारे को जो भी मर्यादाएं हैं, समाज की मर्यादाएं हैं, जो भी ईश्वरीय मर्यादाएं हैं, उन मर्यादाओं पर हमेशा हमको चलना है। सामने वाला भले मर्यादाएं तोड़ता रहे, परंतु हमें मर्यादा पुरुषोत्तम बनने के लिए मर्यादाओं पर चलना है।
हम्म। हम्म। जी।
देवी देवताएं हमेशा मर्यादा पर चलते थे, इसीलिए उनको मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता था।
हम्म।
आज हम देखते हैं कोई भी समाज की भी मर्यादा नहीं, कुल की मर्यादा नहीं, कहाँ की भी मर्यादा को कोई भी ध्यान नहीं रखता है, ऐसे ही चलते रहते हैं। तो जिसके कारण क्या होता है, आपसी बहुत मतभेद हो जाता है, और कोई मर्यादा पर चलने वाला होता है, कोई नहीं चलने वाला होता है, उसके कारण भी आपस में खटराग होता है और अशांति बढ़ती जाती है।
हम्म। जी, जी, जी।
परंतु अगर हम ये ध्यान में रखते हैं कि हमें मर्यादा पर चलना है, सामने वाला कुछ भी करे, क्योंकि क्या करते हैं, अगर वो ऐसा करता है तो मैं भी ऐसा करता हूँ, ये जो रीस करते हैं ना, इस रीस के कारण मर्यादाएं टूटती है।
हम्म। हम्म। जी, जी, जी। जी, जी, जी।
तो हमारे को दूसरे को रिस्पेक्ट देना, ये हमारे समाज की मर्यादा है।
हम्म।
तो हमारे को दूसरे को रिस्पेक्ट देना, वो नहीं देता इसलिए मैं नहीं देता हूँ। अरे वो देवे या नहीं देवे, तुम तो दो,
जी, आजकल यही हो गया है। जी, ईगो ईगो आ जाती है कि हाँ जी, जी।
ईगो आ जाता है, क्योंकि वो नहीं करता है ना, तो इसीलिए हम अपनी अच्छाई को छोड़ देते हैं।
हाँ। जी।
उसी प्रकार हम देखते हैं कि एक दो के धर्म के लिए बारे में भी हमारे को उनको हमेशा शुभ भावना देनी चाहिए।
हम्म।
हर एक की अपनी अपनी धारणा है, हर एक के धर्म अपने अपने, हर एक का कर्म अपना अपना, तो किसी के लिए भी हमारे को उसके लिए वैर विरोध नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ये तो सब देह के धर्म है, देह के धर्म सबके अलग अलग है, परंतु हम सब आत्माओं का धर्म तो एक ही है, शांति।
जी। जी, जी, जी।
तो जब देह के धर्मों में आ जाते हैं ना, तो धर्म निरपेक्ष का मतलब क्या है कि इन धर्मों से परे हो जाना।
जी, जी, जी।
धर्म निरपेक्ष ये है कि इन सब धर्मों, देह के धर्मों से परे होकर के, और हमें आत्मा जो शांत स्वरूप है उस धर्म में टिकने की आवश्यकता है।
जी।
तो उससे क्या है, हम सामने वाले के धर्म को भी हम रिस्पेक्ट दे करके चलते हैं तो आपसी अशांति खलास हो जाती है।
हम्म। हम्म।
आज हम देखते हैं ना धर्म भेद के कारण कितने झगड़े हो रहे हैं,
हाँ बिल्कुल, आपसी आपस में एक दूसरे के धर्म जाति के प्रति रिमार्क्स दे रहे हैं, कमेंट्स दे रहे हैं।
कितना कितना जात पात भाषा भेद, क्या भेद ही भेद है, क्योंकि दिलों में भेद आ गया ना, सब बातों में भेद आ गया, सब बातों में भेद आ गया।
हाँ। जी। बिल्कुल बिल्कुल। और यही कारण है कि आज हम एक नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर एक वॉर लाइक सिचुएशन हो चुकी है। आजकल हर कोई अपने धर्म को बड़ा बनाने में लगा हुआ है कि हमारा धर्म बड़ा, हमारा धर्म बड़ा।
हमारा धर्म बड़ा, हमारी जाति बड़ी, हाँ, सब अपने अपने ग्रुप बना करके क्या कर रहे हैं, उसके कारण अशांति बढ़ती जा रही है।
जी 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 जी।
तो ये भेद जो है, ये भेद तभी मिटेगा जब भी हम ये सारे विश्व को अपना परिवार समझ के चलेंगे, तभी भेद मिटेगा।
जी जी। हम्म। जी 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 जी।
और आपस में एक एक दो के साथ अगर हमारा स्नेह होता है तो जिसके साथ स्नेह होता है उसके साथ ऐसा बर्ताव नहीं होता है, जिसके साथ स्नेह नहीं होगा उसके लिए उल्टा बर्ताव करेंगे।
जी।
तो इसीलिए हमारे को स्नेह अपने अंदर बढ़ाने की आवश्यकता है।
जी जी जी।
ये सब क्यों हुआ है? क्योंकि परमात्मा के साथ जो ईश्वर भगवान है उससे मनुष्य का नाता टूट गया, तो उसके साथ हमारा जो संबंध है वो संबंध जिस समय हम जोड़ लेते हैं, उसके साथ नाता जोड़ लेते हैं, तो उससे क्या होता है, उसके साथ नाता नाता जोड़ने से हमारा सबके साथ कनेक्शन हो जाता है।
हम्म। हम्म।
जैसा बीज के साथ हमारा कनेक्शन हो गया, बीज से कनेक्शन होगा तो सारे झाड़ के साथ कनेक्शन हो जाएगा।
जी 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 जी।
तो परमात्मा इस कल्प वृक्ष का बीज रूप है। तो जब हमारा बुद्धि का योग उसके साथ लग जाता है, वो हमारा पिता है और हम उसके बच्चे हैं, ये हमारे को समझ में आ जाता है, तो सारा वृक्ष जैसा कि हमारा हो जाता है।
जी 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 जी।
तो ये थोड़े ज्ञान की बातों को समझने की आवश्यकता है।
जी।
और आपसे हम देखते हैं आजकल देखो एक दो को अभी भी जो वार चल रही है, तो ये जैसा कि अग्नि में और भी घासलेट डालने का काम कर रहे हैं, तो जिसके कारण लोग एकदम अपने को असुरक्षित समझते हैं और समझते हैं हम अपने राज को बढ़ाते जावे बढ़ाते जावे।
जी। बिल्कुल सारे हम्म। जी।
अरे आज मनुष्य खुद के कर्म इंद्रियों का ही राजा नहीं, खुद के कर्म इंद्रियों का गुलाम बना पड़ा है और ये स्थूल राज के पीछे पड़े हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अज्ञानता है ना, तो मेन बात है अज्ञानता को मिटाना और अपने अंदर ज्ञान को धारण करना।
बिल्कुल सही।
तो जितना जितना ज्ञान स्वरूप बनती जाती है, आत्मा ज्ञान को धारण करती जाती है, तो इसकी ये जो भी एक्टिविटीज है ना, उल्टी एक्टिविटीज, आपस में मिलके नहीं चलना, तालमेल नहीं रखना।
हम्म। हम्म।
तालमेल क्यों नहीं रखते हैं? क्योंकि एक दो से वार्तालाप नहीं करते हैं।
बिल्कुल, कम्युनिकेशन गैप रखते हैं।
हाँ, कम्युनिकेशन गैप है। अगर समझो किसी ने कुछ बोला और मैंने वो सुना, फलाने ने मेरे को आके बताया, इसने ऐसा ऐसा बोला है, तो मेरा काम है उसके साथ बातचीत करना।
हम्म। जी।
जब हम उसके साथ बातचीत कर लेते हैं तो हमारे दिल क्या होते हैं, नज़दीक आ जाते हैं, बात जो है वो क्लियर हो जाती है।
हम्म।
परंतु हम क्या करते हैं, वो कचरा अपने अंदर रख लेते हैं, तो कचरा इकट्ठा करते करते उसकी बांस छूटती है और क्या होता है, कचरे पर कचरा डालते जाओ तो बांस ही होने वाली, नफरत बढ़ती जाती है, ईर्ष्या बढ़ती जाती है, वैर बढ़ता जाता है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल। जी, नफरत बढ़ती जाती है। हम्म।
तो प्रेम खलास हो गया। प्रेम अकेला नहीं आता है, प्रेम अपने साथ तो दिव्य गुणों को लेके आता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
प्रेम आएगा तो जरूर सहयोग भी आएगा ना, औरों को सहयोग भी देंगे ना।
हम्म। जी जी।
प्रेम आएगा तो औरों के ऊपर रहम भी आएगा ना। तो अगर प्रेम को ही हम पकड़ लेते हैं तो जिससे क्या होता है, सारे दिव्य गुण हमारे अंदर आते जाते हैं।
हम्म।
क्योंकि ये जो भी सिचुएशन है उसको ठीक करने का एक ही उपाय है, दिव्यता।
जी।
तो जितनी जितनी हमारे अंदर दिव्यता आती है, जितने जितने हम दिव्य गुणों को धारण करते हैं, तो ये जो अशांति का वातावरण है ना, ये धीरे धीरे खत्म हो सकता है।
हम्म। जी।
और हमें ये हमेशा करना है कि हमें सबको शांति के सद्भावना के वाइब्रेशन देने, सबका भला हो, सर्व का कल्याण हो, ये हमारे को बुद्धि में रखने की आवश्यकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
कोई भले हमारे लिए कल्याण सोचे, परंतु मुझे उनके लिए कल्याण सोचना है। तो कहा जाता है ना, कर भला तो होगा भला, फिर भले का भला ही भला।
हम्म।
तो हम जितना जितना पॉजिटिव सोचते हैं, कल्याण का सोचते हैं, उतना उतना हमारा खुद का कल्याण होता है, क्योंकि हमारा जीवन सफल होता जाता है, हमारा श्वास सफल होता है, हमारे संकल्प सफल होते हैं, तो उससे हमारे अंदर शक्ति आती जाती।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ईश्वरीय याद के द्वारा और दिव्य गुणों के द्वारा इस वातावरण को चेंज किया जा सकता है। उसके लिए आध्यात्मिक ज्ञान की बहुत आवश्यकता है।
दीदी ये जैसे हम एक घर की बात करें ना, तो घर के अंदर भी देखेंगे पति पत्नी है या माँ बाप का बच्चों के साथ जो संबंध है आज के टाइम में वो भी बड़ा कॉन्फ्लिक्टिंग है। पति पत्नी की आपस में नहीं बनती है, तरह तरह के कारण है, आ, कोई आपस में जो है उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो मैच नहीं करती है, ईगो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, या फिर उनको आपस में ये लगता है कि इनको मेरे अकॉर्डिंग काम करना चाहिए, मैं ठीक हूँ, सामने वाला राइट है, तो मेरे अकॉर्डिंग काम होना चाहिए घर के अंदर, तो नहीं होता है तो आपस में क्लैश होता है और यही असर हम बच्चों पर भी देखना शुरू करते हैं। और वहीं माँ बाप का भी बच्चों के साथ जो आपस में तालमेल है वो भी आज के टाइम में बहुत डिस्टर्ब हो चुका है, बच्चे माँ बाप को पूछते नहीं हैं। तो ये बहुत तरीके, बहुत कारण बन चुके हैं घर के अंदर भी दुख और अशांति के। तो घर में कैसे?
देखो ऐसा है बहन, बहन ऐसा है, अभी पहले तो माताएं नौकरी नहीं करती थी, अभी आजकल की जो इतनी महंगाई बढ़ गई है जिसके कारण उनको नौकरी करनी पड़ती है, जाना पड़ता है बाहर, तो नेचुरल है बच्चों की तरफ ध्यान देने की फुर्सत नहीं है उनको।
जी। जी जी जी। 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 जी।
तो जब बच्चों की तरफ तुमने ध्यान ही नहीं दिया है तो बच्चे बड़े होने के बाद तुम्हारे ऊपर क्यों ध्यान देंगे?
हम्म।
ये तो हम खुद उनको कर्म करके बताते हैं ना। तो आज मनुष्य अपने में बिजी है, कोई अपने काम धंधों में बिजी है, कोई टीवी में बिजी है, कोई मोबाइल में बिजी है, कोई फेसबुक में बिजी है। तो इसमें बिजी होने के कारण खुद उसमें बिजी रहते हैं, तो बच्चे वो सीख जाते हैं।
जी।
वो देखते हैं ये हमारा ध्यान नहीं रखते तो हम इनका क्यों ध्यान रखें।
बिल्कुल।
तो हम ही उनको सिखाते हैं बच्चों को।
हम्म।
बच्चों को बिगाड़ने का काम तो हम लोग ही करते हैं, और फिर कहते हैं कि देखो बच्चे बिगड़ गए, पर बिगड़े कैसा?
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो हमने इतना इनको प्रेम दिया, हमने इतना उनको सिखाया, और अभी हम देखते हैं कि कुटुंब भी जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गए हैं।
बड़ों को देख के। जी। हम्म।
तो पहले तो बड़े दादी नानी बैठ करके उनको देशभक्तों की कहानियां बताते थे, देवताओं की बातें कथाएं सुनाते थे, अभी कौन सुनाएगा उनको?
हम्म। हम्म।
तो बस बाहर का माहौल जो देखते हैं उस अनुसार बच्चे भी हो जाते हैं, और क्या हो जाता है
जी जी। आजकल तो बहुत मोबाइल है, फेसबुक है, आजकल तो मोबाइल भी सबसे बड़ा कारण बन चुका है घर में दुख और शांति लाने के लिए।
ना। लाने के, परंतु लोग थोड़े समझते हैं ऐसा।
जी जी जी।
लोग तो समझते इसी यही बहुत अच्छी चीज है हमारी, हमारा सच्चा मित्र ये है, पर उनको ये नहीं मालूम है ये स्लो पॉइजन है।
जी जी जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> हमारा हमारा जीवन ये बर्बाद कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बात है सारी प्रेम की। आपसे इसके कारण क्या हो गया है, दिलों की दूरी हो गई है, आपसी प्रेम जो है वो क्या हो गया, खुट गया है।
जी। हम्म।
तो इसके लिए बताते हैं कि एक खलीफा था, खलीफा उमर, उसने एक बारी एक व्यक्ति को अपना एक शहर का गवर्नर बनाया। गवर्नर बनाया तो आ, मतलब लेटर दिया गवर्नर का। उसी समय आपस में और उसको समझाया भी गवर्नर बनने के बाद तेरे को क्या करना है क्या नहीं करना है। उसी समय एक छोटा बच्चा भाग करके खलीफा के पास आया, तो उसने उस बच्चे को गोदी में उठा लिया, उसके साथ बात करने लगा, खेलने लगा। तो जब भी उस व्यक्ति ने देखा जो गवर्नर बना, उसने देखा, उसने कहा कि आप इसको इतना टाइम दे रहे हैं, मेरे घर में तो चार बच्चे हैं, मैं तो कभी भी उनको टाइम नहीं दिया है।
जी।
तो वो बहुत गंभीर हो गया, बोला अच्छा।
हम्म।
तो कहा तुम्हारा लेटर मेरे को वापस दे दो। जो उसको अपॉइंटमेंट लेटर दिया था ना, वो लेके फाड़ दिया।
जी जी जी।
बोला तुम इस सीट के लायक नहीं हो, जब तुम बच्चों को ही प्यार नहीं दे सकते तो तुम प्रजा को कैसा प्यार देंगे।
जी। हम्म, समाज को क्या है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्यार ये ऐसी चीज है, अगर प्यार देते हैं तो प्यार में क्या है, सामने वाला स्वतः ही परिवर्तित हो।
हम्म।
और ये जो दुख अशांति का माहौल है ना, ये सारा ये हो जा रहा है। आज ये सब पानी के घड़े क्यों सूख गए हैं? क्योंकि प्रेम का ही घड़ा सूख गया है।
बिल्कुल।
तो सब घड़े सूख गए उसके लिए। तो परमात्मा ये प्यार का सागर है। तो जब हमारा उसके साथ कनेक्शन हो जाता है परमात्मा के साथ, तो फिर सबके साथ हम रूहानी प्यार करते हैं, रूहानी स्नेह औरों को दे सकते हैं।
जी जी जी।
रूहानी स्नेह ये निस्वार्थ स्नेह है, इसमें कोई स्वार्थ नहीं है।
जी।
स्वार्थ के कारण आज दुख शांति है, क्योंकि आज रग रग में लोगों के स्वार्थ भरा पड़ा है कि मेरा भला होना चाहिए, दूसरों का जो होना होवे वो होवे।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो इसीलिए निस्वार्थ प्रेम देना अगर सीख जाएंगे तो जरूर उससे जीवन परिवर्तन में आ जाएगा।
बिल्कुल ये हाँ दीदी, आपने बहुत अच्छी अच्छी बातें हमको अभी बताई हैं कि क्या क्या हम अपने जीवन में लाएं जिसकी वजह से हम दुख अशांति से मुक्त हो सकते हैं। मैं आपसे कोई ऐसी पांच चीज़ें जानना चाहती हूँ जो लोग अपने जीवन में धारण करें और इजीली वो इस दुख अशांति से अपने आप को छुड़ा सकते हैं। ऐसी कोई पांच बातें बताइए।
देखो, एक तो हमने आपको बताया कि स्नेह को धारण करने की आवश्यकता है।
जी।
दूसरा जो है, अगर किसी से कुछ मनमुटाव होता है तो उनके सामने जाकर के आपस में लेन देन करने की आवश्यकता है, उससे भी नज़दीक आ जाते हैं एक दो के। तीसरा, हमको औरों की भूलों को माफ़ करना सीखना चाहिए। हम क्या करते हैं, भगवान को शिक्षा देते हैं, भगवान हमारे अवगुण चित्त पर नहीं धरना, पर हम सारी दुनिया के अवगुण चित्त पर धर के अपने चित्त को मैला करके परमात्मा के साथ नहीं लगाने जैसा बना दिया है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो इसीलिए हमारे को सबको माफ़ करना सीखना चाहिए। माफ़ करना एक सीखना है और दूसरा भुला देना है। कभी-कभी हम सामने वाले को माफ़ कर डालते हैं, परंतु उस बात को भुलाते नहीं। तो जब भी वो व्यक्ति सामने आती है या जब भी उस व्यक्ति की याद आती है तो उसकी भूल सामने आ जाती, तो वो उससे कुछ फायदा नहीं होता है, उससे हमारा मन साफ नहीं होता है।
जी। हम्म।
इसीलिए हम ईश्वर को याद नहीं कर सकते, मैले मन में तो परमात्मा नहीं आ सकता है।
हम्म।
तो हमारे को ये एक ध्यान में रखना है। पांचवा, हमारे को हमेशा ईश्वरीय याद में रहने का पुरुषार्थ करना चाहिए।
जी जी जी।
तो जितना जितना हम ईश्वरीय याद में रहते हैं, प्रभु चिंतन में रहते हैं, शुभ चिंतन में रहते हैं, उतना उतना क्या होता है, शुभ चिंतन और प्रभु चिंतन जो है उससे दुख और अशांति जो है वो दूर होने में बहुत सारी मदद होती है।
हम्म।
वो हमारे अंदर की भी दूर होती है और दूसरों की भी दूर हो सकती।
जी जी जी।
तो ये धारणाएं हमारे में जरूर होनी चाहिए, नहीं तो इन धारणाओं के बगैर कभी भी हम किसी को सुख दे भी नहीं सकते, किसी से सुख ले भी नहीं सकते ऐसा।
हम्म। जी जी जी। दीदी, आज आपने इस एपिसोड में आज इतनी गहरी बातें बताई हैं कि आपसी कोऑर्डिनेशन है, आपसी तालमेल है, हम किस तरीके से घर के अंदर है वो हम कर सकते हैं। और साथ ही एक यदि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर की भी बात करें, उस पर भी आपने बताया कि हम यदि ये सोचें कि सारा विश्व हमारा परिवार है तो हमारे अंदर जो न, नफरत की भावना है वो निकल जाएगी और इजीली हम आपसी सद्भावना जैसा गुण अपने एक तरह से वर्ल्ड लेवल पर हम लेकर के आ सकते हैं। तो दीदी, इस डिस्कशन करने के लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के इस एपिसोड में हमने ये देखा।
कि दीदी ने बताया कि जो इम्प्योरिटी है इसी के कारण ही दुख और अशांति आज चारों तरफ आ चुकी है। और इसके विपरीत यदि हम अपने जीवन में सुख शांति चाहते हैं तो हमें अपने अंदर पवित्रता के गुण को धारण करना होगा। और साथ ही घर परिवार के अंदर भी यदि हम आत्मिक दृष्टिकोण रखते हैं तो आत्मिक दृष्टिकोण से प्रेम की भावना स्वतः ही जागृत होती है और हमारी अंदर की जो नेगेटिविटी है वो धीरे-धीरे खत्म होना शुरू हो जाती है। और सबसे बड़ी बात ये कि भले सामने वाला हमारे से कैसा भी व्यवहार करे, लेकिन हमें अपनी जो सद्भावना है, प्रेम का गुण है, शुभ भावना है, वो कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। या फिर मैं ये कहूँ, इस चीज़ को हम एक परीक्षा की तरह, एक चैलेंज की तरह लें। हम इस चीज़ में हार नहीं माने कि सामने वाला तो बदल ही नहीं रहा, हम तो पॉजिटिव सोच भी रहे हैं, लेकिन हम अपना पॉजिटिव एटीट्यूड और पॉजिटिव थॉट्स बिल्कुल नहीं छोड़ें। एक ना एक दिन वो बदल ही जाएगा, क्योंकि आज दीदी ने एक बहुत अच्छी बात बताई कि प्यार जो है वो पत्थर को भी पिघला देता है। और साथ ही यदि हम एक राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो हमें कभी भी किसी धर्म के प्रति या जाति के प्रति कोई भी ऐसी टिप्पणी नहीं देनी चाहिए जहां पर एक कलह कलेश का वातावरण, एक युद्ध की जो संभावनाएं हैं वो बढ़ जाएं। क्योंकि ये देखा जाए पूरा विश्व जो है एक परिवार है और हम सभी उस खुदा के बच्चे हैं। तो यदि ये बात हमारे जहन में बैठ जाए तो आपसी घृणा, नफरत और ये टिप्पणी की जो भाषा है ये हम करना छोड़ देंगे और पूरे विश्व के अंदर एक प्यार का माहौल चारों तरफ व्याप्त हो जाएगा, क्योंकि आखिर हम ऐसी दुनिया ही देखना चाहते हैं। तो दर्शकों, आज का एपिसोड हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले एपिसोड में फिर से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।